हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज है चार दिसंबर और आज से b.ed phase-4 की Counselling स्टार्ट हो रही है। तो आइए देखते हैं फ़ेज़ फोर में कौन-कौन Counselling करवा सकते हैं और क्या-क्या लगेगा Counselling में, और चॉइस फिलिंग आपका कब होगा, यानी कि College आपको कब लॉक करना होगा, किस डेट को, और अलॉटमेंट रिजल्ट यानी कि जब आप लोग चॉइस फिलिंग कर देंगे, College लॉक कर देंगे तो उसका रिजल्ट कब आएगा, ठीक है, और आपको फ़ीस कब जमा करना होगा, सत्तावन सौ पचास और छियालीस हज़ार वाली फ़ीस। और आपको ये गलतियाँ नहीं करना है, नहीं तो आपको नहीं मिलेगा College. काफ़ी सारे लोग इस बार गलतियाँ कर रहे हैं और उनको College नहीं मिल रहा है। तो मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी गलतियाँ आपको नहीं करना है ताकि आपको अच्छे से College मिल जाए। तो चलिए फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल में नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑन कर लें। आपको इस चैनल से जो भी यूपी बीएड की अपडेट आएगी सबसे पहले वो अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से मिलेगी। तो चलिए मैं आपको शेड्यूल के माध्यम से पहले समझाता हूँ तो किनकी किनकी जो Counselling है इसमें होगी फ़ेज़ फोर में। तो देखिए, जिनकी रैंक दो लाख चालीस हज़ार एक से ऊपर हो, ठीक है, दो लाख चालीस हज़ार एक से ऊपर हो, उनकी जो Counselling है आज से स्टार्ट होगी। ये ला, लास्ट राउंड है फ़ेज़ फोर का। इसके बाद जो होगा फुल Counselling होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ। देखिए, आपका जो रजिस्ट्रेशन होगा वो होगा आपका यहाँ पे देख सकते हैं चार दिसंबर, यानी कि आज। आज भी आप लोग कर सकते हैं रजिस्ट्रेशन। अगर साइबर कैफ़े आपका दूर है तो आप लोग कल भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आज से आपका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो रहा है और फिर रजिस्ट्रेशन आप लोग पाँच छः सात, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं पाँच छः सात को भी आप लोग रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। साथ ही चॉइस फिलिंग भी आप लोग कर सकते हैं। अगर आज आप लोग, यानी कि आज चार दिसंबर है, आज अगर आप लोग रजिस्ट्रेशन करते हैं तो आज आप लोग चॉइस फिलिंग नहीं कर पाएंगे। अगर आप लोग कल करते हैं तो आप लोग दोनों कर पाएंगे, ठीक है। रजिस्ट्रेशन एंड चॉइस फिलिंग आपको कल ही हो जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद देख सकते हैं, अगर आप लोग सात तारीख तक भी आप अगर चॉइस फिलिंग नहीं कर पाते हैं तो आपको एक और मौका दिया जा रहा है, आठ दिसंबर को आप लोग चॉइस फिलिंग फिर से कर सकते हैं। तो मैं अभी आप लोगों को जो बताया था थंबनेल पे कि ये गलतियाँ नहीं करनी है ताकि आपको College नहीं मिलेगा। तो देखिए, चॉइस फिलिंग में ही आपको गलतियाँ नहीं करनी है। आपको जितना हो सके आपसे कि उतना ही College लॉक करिएगा, कम से कम ट्वेंटी प्लस College आपको लॉक करने हैं, ठीक है। आपके ज़िले में जितने भी College हैं उन सभी को College को लॉक करना है। उसके बाद आपके आसपास ज़िलों में जो College हैं उनको भी लॉक करना है। तो ट्वेंटी प्लस आपको लॉक करने हैं। अगर हो सके तो आप लोग कुछ कॉलेजों में जैसे जो नज़दीक हैं, कॉन्टैक्ट नंबर हो तो उनसे आप लोग डिटेल भी ले लीजिए कि आपके College में सीटें खाली हैं या नहीं खाली हैं। आपका जो भी स्ट्रीम हो, साइंस, आर्ट, तो जो भी हो आप लोग पता कर सकते हैं ताकि आपको पता चल सके कि इस College में सीट है या नहीं है। तो उसी के हिसाब से आप लोग चॉइस फिलिंग करिएगा, ठीक है।
तो चॉइस फिलिंग आप लोग आठ दिसंबर तक कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देख सकते हैं अलॉटमेंट, यानी कि जो आप लोग College लॉक करेंगे वो आपको पता चलेगा कि कौन सा College आपको मिला है नौ दिसंबर को, ठीक है। और ये अलॉटमेंट रिजल्ट आपका करीब शाम को आता है, तो कोई भी अपडेट आएगी जैसे ही अलॉटमेंट रिजल्ट है मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगा, आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहें। उसके बाद अलॉटमेंट रिजल्ट जब आपका आ जाएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं दस ग्यारह बारह, दस ग्यारह बारह को क्या करना होगा आपको, सीट कॉन्फर्मेशन विथ पेमेंट, यानी कि जो आपको College मिला होगा उस College में अपना एडमिशन लेने के लिए छियालीस हज़ार दो सौ पचास आपको फ़ीस अपनी जमा करना पड़ेगा, तभी आपका जो वो सीट है वो फाइनल कंफर्म होगा। तो ये था पूरा प्रोसेस। I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि कैसे कब क्या क्या होगा। तो अब बताता हूँ कि Counselling में आपका क्या क्या लगेगा। तो देखिए Counselling में आपका लगेगा, यहाँ पे बता रहा हूँ आपको मैं, आपके पास सबसे पहले बैंक डिटेल होनी चाहिए, हाँ, खुद की हो तो चल जाएगा, माता पिता का भी हो चल जाएगा। बैंक डिटेल इसलिए मांगा जाता है, जैसे आप लोग सत्तावन सौ पचास अपनी पेमेंट करते हैं, जैसे आपको College नहीं मिलता है, ठीक है, तो बाद में एडमिशन अगर आप लोग नहीं लेना चाहते तो आपकी फ़ीस जो है उसी अकाउंट नंबर में आ जाती है पाँच हज़ार रुपये। सात सौ पचास जो होती है नॉन रिफंडेबल होती है। तो आपका क्या क्या लगेगा, देखिए आपके पास बैंक डिटेल होनी चाहिए फर्स्ट, ठीक है। उसके बाद जैसे आपका ग्रेजुएशन फाइनल ईयर था तो उसकी मार्कशीट होनी चाहिए, अगर आपका कंप्लीट है तो नहीं लगेगी, मार्कशीट होनी चाहिए। उसके बाद मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए। मोबाइल नंबर इसलिए लगता है, जब आप लोग अपनी पेमेंट करेंगे सत्तावन सौ पचास वाली तो आपके उसी मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। जब तक आप लोग ओटीपी उसमें सबमिट नहीं करेंगे तब तक आपका आगे का प्रोसेस आपका नहीं होगा। काफ़ी सारे लोग पूछ रहे थे कि हमारा मोबाइल नंबर खो गया है, तो दो मोबाइल अगर आप लोग डाले होंगे उसमें दो ही मांगा गया था, एक अल्टरनेटिव होगा एक पर्सनल होगा, तो दोनों में से कोई भी आपका होगा तो काम चल जाएगा, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। तो आपको पता चल गया कि क्या गलतियाँ नहीं करनी है, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को College लॉक करना है, यही गलती आपको नहीं करना है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक थैंक्स फॉर वॉचिंग, जय हिंद, वंदे मातरम। अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑन कर लें, आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जो भी यूपी बीएड की अपडेट आएगी सबसे पहले आपको इस चैनल के माध्यम से वो अपडेट मिलेगी। और हाँ, जब तक आपका 2020 तक पूरा सत्र खत्म नहीं हो जाता, बीच बीच में आपको मैं एग्ज़ाम टिप्स देता रहूँगा, प्रैक्टिकल फाइल कैसे बनाई जाती है, टीचिंग का क्या मेथड होता है, तो सारी चीज़ें आपको मैं इस चैनल के माध्यम से जानकारी देता रहूँगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, जय हिंद, वंदे मातरम। इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें।